प्यारे बच्चों ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन रेमेडियल टीचिंग या रिवीजन कार्यक्रम में आप सबका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आपने पिछली वीडियोस में छोटू के घर के बारे में जाना और जाना कि हमारे घरों में केवल मात्र हम ही नहीं रहते, हमारे साथ कुछ एनिमल्स भी या जीव जंतु भी रहते हैं। कुछ जीव जंतु हमारी मर्जी से रहते हैं और कुछ हमारी मर्जी के बिना भी रहते हैं। बच्चों, घरों की साफ सफाई रखना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में आज मैं आपको ये जानकारी देने जा रहा हूँ। तो आप तैयार हैं? चलो फिर शुरू करें। चलो सबसे पहले बताओ, do you keep your house clean how? क्या तुम अपने घर को साफ रखते हो कैसे? तो बच्चों, आप अपने घर की साफ सफाई के लिए क्या-क्या करते हैं, क्या आप बता सकते हो? चलो हम जानते हैं कि घरों को कैसे साफ रखा जा सकता है। फ्लोर या फर्श पर झाड़ू लगाकर और कूड़ा जो है उसे किसमें इकट्ठा करेंगे? डस्टबिन में। फिर आप देखते हैं कि झाड़ू लगाने के बाद जो फ्लोर्स पक्के हैं वहाँ पे क्या किया जाता है? पोचा लगाया जाता है। और फ्लोर को वॉश करने के लिए या पोचा लगाने के लिए उसमें फिनाइल का प्रयोग किया जाता है। दीवारों पर जो जाले लगे होते हैं उन्हें साफ किया जाता है या हटाया जाता है। वेस्ट मटेरियल या कूड़ा करकट जो है उसे डस्टबिन में डालें। दो डस्टबिन या कूड़ा पात्रों का प्रयोग किया जा सकता है। एक में ऐसा कूड़ा करकट जिसे दोबारा रिसाइकल किया जा सके, दोबारा यूज़ किया जा सके, और दूसरी डस्टबिन में ऐसा कूड़ा करकट डालें जो रिसाइकल ना हो सकता हो। समय-समय पर घर को वाइट वॉश करवाएं और जिन घरों की फ्लोर कच्ची है वे समय-समय पर उसकी गोबर या मिट्टी से लिपाई पुताई करें ताकि वहाँ पर इंसेक्ट्स का प्रभाव ना हो पाए। ऐसे तरीकों से आप अपने घर को साफ सुथरा रख सकते हो। Who all help to keep your house clean? तुम्हारे घर में सफाई का काम कौन-कौन करते हैं? तो बच्चों, आप अपने घर के बारे में बताएं कि आपके घर में सफाई का काम कौन-कौन करता है। क्या सभी मिलकर साफ सफाई और घर को साफ सुथरा बनाने में मदद करते हैं या फिर कोई एक ही व्यक्ति सफाई का कार्य करता है? बच्चों, क्या हम सबको मिलजुल कर अपने घर को साफ सुथरा रखना चाहिए या नहीं? Where do you go to freshen up in the morning?
तुम सुबह शौच के लिए कहाँ जाते हो? क्या आप लोगों के घर में टॉयलेट है या नहीं? आपको बताना है कि यदि टॉयलेट है तो आप टॉयलेट में जाते होंगे, यदि नहीं है तो आप कहीं बाहर जाते होंगे। आपको ये बताना है। Where do you throw the garbage of your house? Garbage mean कूड़ा करकट। आप अपने घर का कूड़ा करकट कहाँ फेंकते हो? क्या उसके लिए कोई खड्डा किया गया है या फिर कहीं नाले वगैरह में ही फेंक देते हो? Is the area around your house clean? क्या तुम्हारे घर के आसपास की जगह साफ सुथरी है? अगर नहीं है तो साफ सुथरी होनी चाहिए। Do you use a toilet in or around your house? क्या तुम अपने घर या घर के आसपास किसी शौचालय का प्रयोग करते हो? Who cleans it? उसकी सफाई कौन करता है? How do you help in keeping it clean? तुम टॉयलेट या शौचालय की सफाई में किस तरह मदद करते हो? बच्चों, जब भी आप टॉयलेट या शौचालय का प्रयोग करते हैं तो उसका यूज़ करने के बाद उसमें पानी प्रॉपर तरीके से डालना चाहिए और उसकी साफ़ सफाई अच्छे से कर देनी चाहिए ताकि आपके बाद जो भी उसे यूज़ करे उसे वो साफ़ सुथरा मिले। यूज़ ऑफ टॉयलेट, टॉयलेट का उपयोग। Simmi notice that her friend Billu was getting uncomfortable. Simmi ने देखा कि उसका दोस्त बिल्लू अचानक ठीक महसूस नहीं कर रहा है। He was not talking to her. वो उससे बात भी नहीं कर रहा। दो बच्चे आपस में फ्रेंड हैं, सिम्मी और बिल्लू। तो सिम्मी ने देखा कि बिल्लू अनकंफर्टेबल है। आगे देखते हैं। Simmi, Billu, what happened? You look so dull. Simmi ने बिल्लू से पूछा, बिल्लू क्या हुआ, तुम बहुत सुस्त लग रहे हो। Billu, I don't know how to use the toilet properly. मुझे नहीं पता टॉयलेट कैसे इस्तेमाल करना है। Heera ma'am would be on her round and again she would scold me as usual for not using the toilet properly.
हमेशा की तरह हीरा मैडम मुझे फिर से टॉयलेट ठीक से न इस्तेमाल करने पर डांटेगी। Simmi, why don't you use the toilet properly then? Simmi ने बोला, तो फिर तुम टॉयलेट का प्रयोग ठीक से क्यों नहीं करते हो? Billu, I am scared that I would fall in the toilet pit. मुझे डर है कि मैं टॉयलेट में गिर जाऊंगा। Simmi, how stupid, and now I know it is you and many of our friends like you who make our toilets so dirty by not using the toilet properly. अरे कैसी बात करते हो, अब मुझे पता चला कि तुम और तुम्हारे जैसे मेरे कई दोस्त टॉयलेट का सही इस्तेमाल ना करके उसे गंदा करते हो। Don't be scared, be responsible. तुम्हें डरना नहीं परंतु जिम्मेदार बनना चाहिए। Let us now see how to be responsible. कैसे बन सकते हैं हम जिम्मेदार। Use the toilet by sitting properly. Toilet seat का ठीक से इस्तेमाल करें। Always flush it with water after use. इस्तेमाल करने के बाद हमेशा फ्लश करें। Wash yourself properly. अपने आप को ठीक से साफ करें। Wash your hands thoroughly. Toilet जाने के बाद अच्छी तरह हाथ धोएं। तो बच्चों, आप इस तरह से टॉयलेट को यूज़ करके उसे साफ सुथरा रखने में अपनी जिम्मेदारी निभा सकते हो। तो बच्चों, आपने इस वीडियो में जाना कि अपने घर को किस तरह से साफ सुथरा रखा जाता है और कूड़ा करकट का, गार्बेज का निपटान कैसे करना है, कैसे उसे डस्टबिन में डालना है और टॉयलेट को यूज़ करने के बारे में भी जानकारी प्राप्त की। टॉयलेट को कैसे साफ सुथरा रखा जाता है, आप इसे अपनी नोटबुक पर लिखकर व्हाट्सएप ग्रुप में टीचर को सेंड करें। इस वीडियो में इतना ही। Have a nice day.